So hi guys, welcome my channel, मैं सूरज, आप देखेंगे केएसआई सपोर्ट। और आज के में हम बात करेंगे how to write unique article. तो किस तरीके से हम जो कि एक यूनिक आर्टिकल लिख सकते हैं, और मैं आपको बताने वाला हूँ वो तरीका जिसकी मदद से आप आसानी से बहुत ही कम समय में अपने आर्टिकल को लिख सकते हैं। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि अगर हम बात करें तो जो भी ये तरीका बता रहा हूँ एक ऐसी टूल की मदद से आपको लिखना पड़ता है, कोई एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से आप जो कि लिख सकते हैं। और यहाँ पर बहुत कम लोगों को ये सारी चीज़ें पता होती है। तो जो ऑनलाइन का जो तरीका है, जो ऑनलाइन वेबसाइटें हैं, वो बहुत हेल्प करती है, बहुत मदद करती है हमारी जो कि आर्टिकल को लिखने के लिए। या फिर अगर हम बात करें कोई एक्सटेंशन हो गया, क्रोम का एक्सटेंशन हो गया, इस तरह की जो एक्सटेंशन होती है ये हमारी आर्टिकल को लिखने में बहुत मदद करती है और हमारे टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा जो है कि सेव करके रख देती है। तो ऐसे में अगर हम बात करें तो वो कौन सा टूल है जिसकी मदद से हम अपने आर्टिकल को लिख सकते हैं। और मैंने आपको एक वीडियो में बताया था किस तरीके से जो कि आप अपने आर्टिकल को लिख सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हिंदी में, अगर आप हिंदी में अनलिमिटेड कंटेंट चाहते हैं, अगर ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आप हिंदी में लिखते हैं, आप जो है कि हिंदी में, बंगाली में या फिर गुजराती में, कोई अदर लैंग्वेज में, इंग्लिश में आप नहीं लिखना चाहते, किसी अदर लैंग्वेज में आप आर्टिकल लिखना चाहते हैं, तो कहाँ से आप आर्टिकल लिख सकते हैं और कौन सा तरीका है जिसकी मदद से आप जो है कि अगर हम बात करें बंगाली में या फिर अगर हम बात करें हिंदी में आर्टिकल लिखने की, तो उसे कैसे आप हिंदी में लिख सकते हैं। और अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि आपकी जो भी वीडियोज़ हैं, आप जो भी गाइड करते हैं लोगों को, वो उसको ही आप चाहें तो खुद से कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो एक और तरीका है जिसकी मदद से आप जो कि अपने आर्टिकल को वहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन टूल है और आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगी कितना बेहतरीन रिजल्ट ये प्रोवाइड करता है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से जो है कि हम एक यूनिक आर्टिकल हम जनरेट कर सकते हैं। और मैं आपको इसका प्लेगरिज्म भी चेक करके बताऊंगा कि कितना यूनिक आर्टिकल आपको प्रोवाइड करता है। सिंपली मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। सबसे पहले हम ये बात करेंगे इसमें आर्टिकल लिखने का तरीका क्या है और एक्चुअल में हम आर्टिकल लिखेंगे कैसे। तो सिंपली आपकी जो भी वेबसाइट है वहाँ पर आप आ जाना है और उसके बाद जो है कि जिसमें भी आप आर्टिकल लिखना चाहते हो वहाँ पर चले आएँ और यहाँ पर कुछ इस तरीके की एक वेबसाइट मिलेगी। इस वेबसाइट की लिंक जो है कि मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जो कि डायरेक्टली जा सकते हैं और यहाँ पर पहुँच जाएंगे। और यहाँ पर पहुँचने के बाद इसको इस वेबसाइट को विजिट करना है। सबसे पहला आपको यही करना है कि आप इस वेबसाइट को विजिट करिए। उसके बाद सेकंड स्टेप होगा हमारा, देखिए सेकंड स्टेप हमारा ये होगा कि ये वेबसाइट हमारी एक बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट है और अभी अगर हम बात करें तो फ्री ऑफ कॉस्ट में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आधे घंटे के लिए डेली आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन है। अदरवाइज़ आप चाहें तो इसका जो है कि बहुत सारे तरीके हैं इस वेबसाइट को फ्री में यूज़ करने के, उस तरीकों को आप यूज़ कर सकते हैं। यूट्यूब सर्च करेंगे आपको बहुत सारे तरीके मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको ये गाइड नहीं करने वाला कि ये कैसे फ्री में है। लेकिन ये फिलहाल देखेंगे तो पेड है और अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हो तो बहुत सारे आइडियाज़ हैं जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम बात करते हैं कैसे इसका इस्तेमाल करना है, कैसे आपको जो है कि यहाँ पे हिंदी आर्टिकल मिलेंगे। अगर आप हिंदी, बंगाली या फिर कोई भी आर्टिकल लेना चाहते हैं उसको कैसे आप ले सकते हैं। तो सिंपली क्या करना है, यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना। सबसे पहले आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। ऑब्वियसली आप देखते हैं मेरा अकाउंट जो है कि लॉगिन है, तो आपको अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना है। और जैसे आप अपना अकाउंट लॉगिन कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जो इंटरफेस देखने को मिल रहा है, इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांसक्रिप्शंस का जो है कि आपको एक जो है कि टैब मिल रहा है। इसके ऊपर क्या करना है, क्लिक करना है। अब फाइनली जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं, जहाँ भी आप आर्टिकल लिखना चाहते हैं वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने एक ऑलरेडी जो कि यहाँ पे यूज़ किया था और जो कि मैंने आपको बताया भी था कि किस तरीके से जो कि यहाँ से आर्टिकल लिखते हैं, लेकिन ये इंग्लिश में था। मैं आपको बता रहा हूँ ये इंग्लिश में आर्टिकल था।
आज मैं आपको बताने वाला हूँ हिंदी और इंग्लिश को अगर आप लिखना चाहते हैं तो दोनों या फिर बंगाली कोई भी एक साथ में कैसे इन सबको कन्वर्ट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सिंपली क्या करना है कि ये जो टूल है इसकी मदद लेना है और यहाँ पे जो कि जो भी वीडियोस आप लेना चाहते हैं, जैसे सपोज करिए आप एक यूट्यूबर हैं और आप वीडियोस बनाते हैं, या फिर आप यूट्यूबर नहीं हैं, आप वीडियोस नहीं क्रिएट करते हैं, तो सिंपली आपको क्या करना है कि यूट्यूब पर चले आना है और यूट्यूब पर आने के बाद जो है कि जो भी कंटेंट आपको पसंद आते हैं, मैं आपको ये नहीं रिकमेंड करता कि आप किसका लें, आपको सिंपली देखिए सबसे अच्छा है अगर आपको आर्टिकल एकदम बेहतरीन यूनिक आर्टिकल लेना है जो इसमें कोई भी ऐसे जो कि प्लेगरिज्म ना मिले, तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है कोई भी ऐसा जो कुछ भी जिस भी कंटेंट से, जैसे कि सपोज कर लिए मैं, चलिए मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ how to write article. So देख सकते हैं मैंने लिख दिया यहाँ पे how to write article. और यहाँ पे लिखने के बाद अगर हम बात करें तो सिंपली क्या करना है, यहाँ पे सर्च आपने तो कर लिया, लेकिन यहाँ पे आपको फिल्टर करना है। अगर आप एक यूनिक आर्टिकल, मैं आपको बता रहा हूँ, कोई आप प्रॉब्लम फेस नहीं करना चाहते इन फ्यूचर, आपको कोई भी दिक्कत फेस ना हो, कोई भी चीज़ें जो होती है ना, आपने देखा होगा कि कई बार जो है कि हमारी आर्टिकल रैंक नहीं करती है, प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। वो क्यों होता है कि जैसे कि मैंने आपको ये तरीका बताया कि आप ऐसे ऐसे आर्टिकल लिखिए, तो एक आप ही नहीं है, आप जो कि बहुत सारे लोग जो है कि उसके ऊपर उसी तरीके का फॉलो करते हैं, उसी तरीके से फटाफट आर्टिकल लिख लेते हैं। तो जब सेम आर्टिकल को 50 से 100, 200, 1000, 10,000 लोग लिखेंगे तो वो कितना जो है कि फ़िल्टर करेगा, कितना जो है कि अगर हम बात करें तो कितना जो है कि रीराइट करेगा। तो यहाँ पर आपको समझने वाली बात यह है कि आप जब भी यहाँ पर आए तो आप अपना दिमाग थोड़ा सा यूज़ करें, थोड़ा सा जो कि स्मार्ट वर्क करें और यहाँ पर क्या करें कि क्रिएटिव कॉमन में चले आएँ, या फिर आप जो है कि क्रिएटिव कॉमन में नहीं आना चाहते तो फिर नीचे की वीडियोज़ को जो सबसे एंड में वीडियो है थोड़ा सा लेट से आप थोड़ा सा रिसर्च करिए, थोड़ा सा फाइंड आउट करिए, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आपको एक बेहतरीन यूनिक आर्टिकल, जैसे कि ऐसा लगता है ना कि हमने खुद से लिखा है, वैसा आर्टिकल आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो सिंपली इस तरीके से लिखें और उसके बाद क्या करें, उसको कॉपी कर ले। इस तरीके से उसको क्या करना है, सिंपली उसके URL को कॉपी करना है। आपको जो भी पसंद आती है वीडियोस उसको सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद जो है कि सिंपली क्या करें, यहाँ से कॉपी कर ले। अगर हिंदी है तो हिंदी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंग्लिश है तो इंग्लिश भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी लैंग्वेज है कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम फेस करना नहीं पड़ेगा। आप किसी भी लैंग्वेज को कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सिंपली क्या करना है, यहाँ पे कॉपी करने के बाद इसके URL को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। इस तरीके से कुछ इस तरीके से पेस्ट करना है और पेस्ट करने के बाद क्या करना है, इसको डाउनलोड पर क्लिक कर देना। अब डाउनलोड पर जैसे आप क्लिक कर देते हैं ये वीडियोज़ जो है कि आ जाती है, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे वीडियोज़ नहीं डाउनलोड करनी है। मैं आपको बता रहा हूँ वीडियो को बिल्कुल डाउनलोड नहीं करना है, आपको डाउनलोड करना है MP3, ठीक है। यहाँ पे MP3 के फाइल को देखते हैं, डाउनलोड MP3 file का जो कि आ चुका है और आपको डाउनलोड करना है MP3 file को। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और मैंने ऑलरेडी जो कि डाउनलोड कर रखा है। यहाँ पे देखेंगे तो मैंने अपने ही वीडियो को डाउनलोड किया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये MP3 का मैं आपको ऑडियो फाइल दिखा दे रहा हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे ऑडियो फाइल है, इस वीडियो को मैंने डाउनलोड किया है, ठीक है। ये वीडियो है लेकिन ऑडियो में है अभी फ़िलहाल। तो मैंने कौन सी वीडियो डाउनलोड किया, यहाँ पे मैं अपनी वीडियो पे आया और इस वीडियो को URL को कॉपी किया यहाँ से। कॉपी करने के बाद सिंपली आया इस वेबसाइट पे और इस वेबसाइट पे आने के बाद फिर से यहाँ पे कुछ इसी तरीके से जैसा मैंने आपको बताया उसी तरीके से मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ थोड़ा सा, और क्योंकि ये पेस्ट नहीं होगा तो इसी तरीके से देखते हैं यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से पेस्ट किया लाइक this. Okay, तो यहाँ पे कर दिया डाउनलोड, और डाउनलोड पे किया तो देख सकते हैं ये चेंज हो जाएगा, वीडियोस मेरी वाली वीडियोस आ जाएगी। ठीक है, एक बार फिर से पेस्ट कर देते हैं। तो फिर से किया मैंने डाउनलोड, और जैसे डाउनलोड पर क्लिक किया है देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके का मेरी वीडियोस आ जाती है। और आने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड MP3 का आ जाता है, और यहाँ पे डाउनलोड MP3 मैंने किया है, ऑलरेडी मैंने कर चुका हूँ, इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ। देख सकते हैं इसी तरीके से आप भी अगर एक यूट्यूबर हैं तो आप अपनी वीडियोस को ही, खुद की वीडियोस को जो कि आर्टिकल में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए बहुत अच्छा, बहुत तरीका है, बहुत स्मार्ट तरीका है और इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ जो वीडियोज़ मैंने ये वीडियोज़ जो डाउनलोड की है, इस वीडियो को मैं आपको हिंदी में, ये वीडियोस क्योंकि हिंदी में है, जैसे कि आप सभी को पता है कि हिंदी में ही ट्यूटोरियल मैं प्रोवाइड करता हूँ, तो ये वीडियोस ऑब्वियसली हिंदी में है, तो इसको क्या करूँगा मैं इसको कन्वर्ट करके दिखाऊंगा आपको हिंदी में। ठीक है, तो सिंपली इस ट्रांसक्रिप्शन पे आ जाएगा और यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं न्यू ट्रांसक्रिप्शन का जो कि टैब आ रहा है यहाँ पे, इसके ऊपर सिंपली क्लिक करना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे बाजू में देखेंगे तो फ़ोन कॉल्स, जैसे कि मैंने आपको बताया फ़ोन कॉल्स के लिए होता है, जैसे कि फ़ोन ऑडियो कॉल रिकॉर्ड हो जाती है, जैसे फ़ोन कॉल्स हम रिकॉर्ड कर लेते हैं, उसको भी आप जो कि यहाँ पे एनक्रिप्ट कर सकते हैं, उसको भी आप चाहिए तो यहाँ पे जो कि ट्रांसक्रिप्ट कर सकते हैं। और वीडियो आप जैसे कि पता है आपको वीडियो की फाइल है, अगर आपके पास आपकी ये वीडियोस पड़ी हुई है, कुछ इस तरह की वीडियोस पड़ी हुई है, तो उनको अपलोड कर दीजिए, उनका ऑटोमेटिक जो है कि वो ट्रांसक्रिप्ट कर देगा। ठीक है, बहुत अच्छी तरह से आपको उसका मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सेकंड स्टेप देखेंगे तो यहाँ पे अपलोडिंग का आता है, फाइल को अपलोड करना। तो चलिए हम अपलोड कर देते हैं सबसे पहले फाइल को। और यहाँ पे मैं चलूँगा डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे आने के बाद ये फाइल है और ये 3 मिनट की फाइल है, देख सकते हैं यहाँ पे 3 मिनट का अगर हम बात करें, यहाँ पे लेंथ आप देखेंगे तो 3 मिनट का है। यहाँ पे देख सकते हैं ये जैसे ही मैं इसके ऊपर कर्सर रखता हूँ तो ये 3 मिनट का जो कि ये है, और इसको हम जो कि 3 मिनट की आर्टिकल को हम कन्वर्ट करते हैं। तो इसको मैंने अपलोड कर दिया और 6 MB का ये फाइल है। और जैसे ये अपलोड होता है, जब तक हम नीचे की जो स्टेप है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फिलहाल हम नीचे आते हैं, यहाँ पे देखेंगे तो ये स्टेप 3 है और स्टेप 3 में आप देखेंगे तो ये बोलता है कि मतलब कौन सा लैंग्वेज आप जो कि यहाँ पे सेल्फ प्रीफर करना चाहते हैं। जो भी आपको लैंग्वेज आपको लगता है वो लैंग्वेज को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। ठीक है, उसको लैंग्वेज को आपको सेलेक्ट करना होगा। बेसिकली हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना एक लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो भी लैंग्वेज हमारा है उस लैंग्वेज को सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेलेक्ट लैंग्वेज पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखिए बहुत सारे लैंग्वेज है, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे ऑलमोस्ट जो कि 26 लैंग्वेज के आसपास में है। तो यहाँ पे क्या करना है, हिंदी लैंग्वेज है हमारा, तो ये इंडिया का हिंदी हम ले लेंगे, सेलेक्ट करेंगे। और ये जो काम करता है, अगर हम बात करिए एनेबल ऑटोमेटिक जो है कि फंक्शन का जो है ये काम करता है सिर्फ और सिर्फ यूएसए, अगर हम बात करें यूएसए की जो इंग्लिश कंटेंट है उस पर ही काम करेगा। यूएसए की वीडियोस, यूएसए की ऑडियोज़, ठीक है, वहाँ के लोगों की जो भी स्पीकिंग है, लैंग्वेज है, उसी के पे काम करेगा। तो ये मैंने हिंदी सेलेक्ट कर लिया। फोर्थ स्टेप में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखते हैं फोर्थ स्टेप में जो कि यहाँ पे अपने को देखने को मिलता है जो कि डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट, और दूसरा देखने को मिलता है SRT। ठीक है, SRT, अगर आप SRT में जाना चाहते हैं तो उसको आप ले सकते हैं। जो सिंपली क्या करना है, डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट रहने देना है, डिफ़ॉल्ट में रहेगा तो आपको एक आर्टिकल फॉर्मेट होती है उसके थ्रू देगा। अगर SRT में जाते हैं तो जो सबटाइटल होता है अगर हम बात करें तो उसमें आप देखेंगे टाइमिंग भी होता है, तो सब कुछ दे देगा। ठीक है, तो एक एक करके आपको रिमूव करने में टाइम हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये अपलोड हो चुका है फाइल फिलहाल, और ये देख सकते हैं ओके ये अपलोड हो चुका है ऑलमोस्ट। मुझे ऐसा लगता है कि और फिर उसके बाद क्या करना है, ये सबमिट का टैब है, ये ऑन हो जाएगा। देखिए अभी अपलोड नहीं हुआ था, अब अपलोड हो गया, ठीक है, ये अपलोड हो गया। और नीचे आप आएंगे तो ये देखते हैं यहाँ पे क्या बता रहा है, upload complete, please complete second and third step. तो देखते हैं हमने सेकंड स्टेप को हमने कंप्लीट कर दिया है और थर्ड स्टेप को भी कंप्लीट कर दिया है, फोर्थ स्टेप भी कंप्लीट कर दिया और करेंगे हम सबमिट। अब जैसे आप सबमिट करते हैं तो देखिए ये मिनट यूज़ बता रहा है, ये 4 मिनट बता रहा है और मिनट लेफ्ट बता रहा है, ठीक है, ये करंट मिनट बता रहा है। तो सिंपली क्या करना है, इसे कंफर्म करना है। कंफर्म जैसे आप करते हैं उसके बाद आप देखेंगे तो ये ऑटोमेटिक, अगर हम बात करें, देखिए मैंने कंफर्म कर दिया और ये बोल रहे हैं कि we receive automatic transcription request, ठीक है, इनको जो कि ऑटोमेटिक जो ट्रांसक्रिप्शन का रिक्वेस्ट है वो मिल चुका है। यहाँ पे देखते हैं ये बोल रहे हैं we will email you once it has completed. जैसे ये कंप्लीट हो जाता है हम आपको ईमेल कर देंगे, ठीक है। तो जिससे हम जिस भी अकाउंट से हमने लॉगिन किया है उससे ये ईमेल कर देंगे। फिलहाल अगर हम बात करें तो ईमेल करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये ऑटोमेटिक जो कि हमें जो भी हमारा आर्टिकल है वो मिल जाता है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, ये आप देखते हैं गो टू my transcription का जो कि टैब दिख रहा है, इसके ऊपर फिर से क्लिक करना है और वहीं पे आपको जाना है। और वहीं पे जाएंगे जैसे ही तो यहाँ पे आप देखते हैं जो फाइल हमने अपलोड किया था वो कुछ इस तरीके से पेंडिंग में पड़ी हुई है, ठीक है। पेंडिंग में पड़ी होने का मतलब ये नहीं है कि ये आर्टिकल हमारा जो कि टाइम लगाएगा या फिर 4 दिन 5 दिन ज़्यादा समय लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपको मुश्किल से 3 मिनट की अगर हम बात करें फाइल थी, आपको लेंथ मैंने आपको दिखाया था 3 मिनट का है, तो मुश्किल से 2 से 3 मिनट वेट करना है। अब जैसे 2 से 3 मिनट कंप्लीट होते हैं उसके बाद अगर हम बात करें तो ये सक्सेसफुल हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है कुछ इस तरीके से। ये जो फाइल आप देख रहे हैं, ये जो देख रहे हैं इसकी तरह ही कंप्लीट यहाँ पे दिखाएगा। यहाँ पे अभी फ़िलहाल पेंडिंग में है, तो हमें जो है कि 2 से 3 मिनट का वेट करना है। और यहाँ पे देखेंगे ये प्राइवेट है, आपको कभी भी प्राइवेट पे ही रखना है, पब्लिक पे नहीं रखना है। नहीं तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये फेस करना पड़ता है कि अगर आप जो है कि प्राइवेट से पब्लिक कर देते हैं तो कोई भी ऑडियंस जो है कि आपकी आर्टिकल को वहाँ से कॉपी कर सकती है या फिर यूज़ कर सकती है। तो ध्यान में रखिए आप जो है कि वहाँ पे आपको कभी भी आपको यहाँ पे प्राइवेट ही रखना है, यहाँ पे प्राइवेट ही रखना है, ताकि आपकी जो भी आर्टिकल आप ऑनलाइन ट्रांसक्रिप्ट कर रहे हैं या फिर लिख रहे हैं तो वो किसी और के हाथ ना लगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं, इसको रिफ्रेश करके देखते हैं कि ये क्या है, कंप्लीट हुआ है कि नहीं है। सो फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कि स्टेटस जो है कि कंप्लीट हो चुका है। और ये मैं आपको बता दूं 2 से 3 मिनट लगते हैं इसको कंप्लीट होने में। जैसे 2 से 3 मिनट कंप्लीट होता है उसके बाद जो कि ये कंप्लीट हो जाता है। और उसके बाद अगर हम बात करें तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आर्टिकल जो कि आ चुकी है, इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो आर्टिकल मिल जाएगी। और यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखेंगे तो ये इंग्लिश कॉन्टेंट था और यहाँ पर ऊपर की तरफ आप देखेंगे तो ये हिंदी कॉन्टेंट है। तो ऐसे में अगर हम बात करें तो इन दोनों में हम थोड़ा सा कंपेरिजन भी करके मैं आपको बताऊँगा कि इंग्लिश कितना बेटर तरीके से लिखता है और हिंदी कंटेंट है उसको कितना बेटर तरीके से लिखता है, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे जो है कि आर्टिकल यहाँ पे लिखी गई है। और आर्टिकल को हम देखते हैं कि जो भी हमने 3 मिनट की हमारी वीडियोज़ थी, वो कैसे जो है कि यहाँ पे आर्टिकल में कन्वर्ट हो चुके हैं। ये हमारी वीडियोज़ थी कुछ इस तरीके की और ये 3 मिनट 20 सेकंड की वीडियोज़ थी। यहाँ पे देखते हैं ये ऑडियो में कन्वर्ट किया था इसको मैं यहाँ से कुछ इस तरीके का जो तरीका मैंने आपको बताया था।
और ऑडियो में कन्वर्ट करने के बाद जो है कि यहाँ पे मैं आया और यहाँ पे आने के बाद जो है कि यहाँ पे आर्टिकल लिख के कंप्लीट हो चुका है। सिंपली इसके ऊपर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद जो है कि क्या कर सकते हैं, देखते हैं ये जो आर्टिकल है ये ऑलमोस्ट जो है कि लिख के रेडी हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं पूरी की पूरी आर्टिकल हमें मिल चुकी है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो 100% यूनिक आर्टिकल है, क्योंकि हमने ही अपने आर्टिकल को स्पीक किया है, हमने ही बोला है, हर एक चीज़ गाइड किया है लोगों को। तो डेफिनेटली ये कोई और नहीं यूज़ करेगा, क्योंकि जब भी आप वीडियोज़ को पब्लिश करें उससे पहले आप चाहें तो उस वीडियो को यूज़ कर सकते हैं, उसके आर्टिकल ले सकते हैं और उसके बाद उस वीडियो को पब्लिश करें। तो ये आर्टिकल हमें मिल चुकी है। और यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा ये कुछ इस तरीके का, इन चीज़ों को आपको रिमूव कर देना है। यहाँ पे आपको इन चीज़ों को रिमूव करना है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से इस जो भी टाइमिंग है इसको रिमूव कर देना है। अब यहाँ पे भी देखेंगे तो यहाँ पे टाइमिंग है, इसको भी आप रिमूव कर सकते हैं। फाइनली रिमूव करने के बाद यहाँ पे ऑडियो आप देखेंगे तो ये ऑडियो जो है कि कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। प्ले कर सकते हैं एक एक ऑडियो को आप। और सिमिलरली देखेंगे 3 मिनट 20 सेकंड का यहाँ पे टाइमिंग दिखा रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 3 मिनट 20 सेकंड का ये टाइमिंग है। यहाँ पे आप देखते हैं 3 मिनट 20 सेकंड का सेम ऑडियो है। और यहाँ पे टाइटल आप देखेंगे तो टाइटल भी सेम है ये MP3 का। तो इसका मतलब ये है कि ये हिंदी में कन्वर्ट करके दे रहा है, लेकिन अगर हम बात करें तो हिंदी में उतना अच्छी तरीके से कन्वर्ट करके नहीं दे रहा है। देखते हैं उसके बाद घर में ये सारी चीज़ें आप लाइन पढ़ेंगे तो थोड़ी थोड़ी मिस्टेक यहाँ पे कर बैठा है। कहीं कहीं अगर हम बात करें तो उतनी ही अच्छी तरीके से हिंदी में कन्वर्ट नहीं किया है। तो इस चीज़ की आपको समझना होगा, अगर आप हिंदी में लेते हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है और सम टाइम ये हो रहा है, हमेशा नहीं हो रहा है। अगर आप इसको चाहें तो फिर से आप अपलोड करके फिर से इसको आप रीराइट कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अगर हम बात करें तो कहीं कहीं कुछ वर्ड जो हैं वो चेंज कर दे रहा है। देखिए यहाँ पे नाइट कर दिया है, नाइट ड्यूटी कर दिया है, लेकिन यहाँ पे कुछ और ही बोला गया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो नाइट ड्यूटी नहीं बोला गया है और बाकी सब तो सेम ही है, सब सही है, लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ मिस्टेक कर दिया। तो आप सिंपली क्या करेंगे, उसको कट करके आप चाहें तो यहाँ से कॉपी पेस्ट करके और वर्डप्रेस में जाके जहाँ जहाँ भी मिस्टेक हुआ है उस चीज़ को आप जो है कि यहाँ पे आपको वर्डप्रेस में आके और सॉर्ट आउट कर सकते हैं, उसको फिर से जो कि रीराइट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आप चेंजेस करना चाहते कर सकते हैं, या फिर खुद से आप यहीं पे आप चेंजेस कर सकते हैं कुछ इस तरीके से कट करके, और इसकी जगह पे नाइट ड्यूटी की जगह पे कुछ और लिख सकते हैं। तो जो भी कंटेंट है उसको एज it is वहाँ पे प्लेस करना होगा, तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा हल्का सा, लेकिन ज़्यादा नहीं। हिंदी कंटेंट में सिर्फ मेहनत करना पड़ रहा है, अदरवाइज़ आप देखेंगे तो हिंदी जो इंग्लिश कंटेंट है उसमें आपको कोई मेहनत नहीं करना पड़ रहा है। अब इस आर्टिकल को मैंने लिखा हूँ तो इस आर्टिकल के प्लेगरिज्म को भी चेक करना ज़रूरी है, ये पता लगाना ज़रूरी है कि इसका प्लेगरिज्म जो है कि कितना है। तो यहाँ पर करूँगा कॉपी, कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं चलूँगा प्लेगरिज्म चेकर पे। तो मैं यहाँ पे स्मॉल SEO tool पे मैं चलता हूँ और स्मॉल SEO tool पे जाने के बाद जो कि मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसके प्लेगरिज्म को चेक करते हैं। और इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ अनलिमिटेड आर्टिकल, आपको अनलिमिटेड आर्टिकल यहाँ से मिल सकते हैं। ये जो टूल है इस टूल की मदद से आप अनलिमिटेड इस तरीके से, जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, आर्टिकल आप ले सकते हैं। और 100% यूनिक आर्टिकल होते हैं, कोई यहाँ पर अगर हम बात करें कोई प्लेगरिज्म नहीं मिलेगा। देख सकते हैं 0% प्लेगरिज्म आपको देखने को मिलेगा।
क्योंकि मैं ऑलरेडी इसको यूज़ करके देख चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पेस्ट किया उस कंटेंट को, जो भी कंटेंट हमने लिखा है देख सकते हैं कुछ इस तरीके का। तो हम क्या करेंगे, इसको पेस्ट करने के बाद जो कि चेक प्लेगरिज्म पे क्लिक कर देंगे और जैसे चेक प्लेगरिज्म पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं 100% यूनिक दिखा रहा है, मतलब कोई भी प्लेगरिज्म नहीं है। इसका मतलब ये है, आप समझ सकते हैं कि ये टूल कितना बेहतरीन है। लेकिन हिंदी कंटेंट के लिए मैं आपको अगर बात करूं तो हिंदी कंटेंट के लिए मैं जो कि रिकमेंड नहीं करता कि हिंदी कंटेंट के लिए आप यहाँ पे यूज़ करें, क्योंकि आपको बहुत सारे थोड़े बहुत मिस्टेक यहाँ पे देखने को मिल जा रहे हैं। देखिए मैंने 15 रुपये का जिक्र किया था, बताया है इसमें। अब देखिए यहाँ पे शिप कर दिया है, शिप मैंने नहीं बताया था, मेंबरशिप, ओके मेंबरशिप मैंने बताया था एक मेंबरशिप। तो कुछ कुछ मिस्टेक कर रहा है कहीं कहीं, मतलब कोई चीज़ें ऐड कर दे रहा है अलग से, उसको समझ में नहीं आ रहा होगा। कितनी डिस्ट्रक्ट, ये देखिए डिस्ट्रक्ट यहाँ पे ऐड कर दिया है और मैंने यहाँ पे दिया है कितना डिस्काउंट, ये चीज़ें मैंने लिखा बोला है इसमें। तो कुछ कुछ मिस्टेक कर दिया है तो उसको आपको चेंज करना होगा। यहाँ पे आप देखेंगे शैलेंद्र कुमार बोल दिया है, लेकिन यहाँ पे मैंने शैलेंद्र कुमार नहीं बोला है, मैंने बोला है KSI tutorial, ऐसा कुछ मैंने बोला है। तो ये कुछ और अलग भी लिख दिया है। बाकी आप देखेंगे तो सब सेम है, कुछ भी नहीं। कहीं कहीं आपको जो कि जो इसको वर्ड समझ में नहीं आ रहा है उस वर्ड को ये जो है कि कन्वर्ट कर दिया है अपनी लैंग्वेज में, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप इंग्लिश के कंटेंट को आप देखेंगे, जो इंग्लिश वाला ऑडियो है इसको आप देखेंगे तो इसमें कहीं भी मिस्टेक नहीं किया है, कहीं भी नहीं, मतलब एक भी मिस्टेक आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप इंग्लिश के कॉन्टेंट आप यूज़ करते हैं तो उसको 100% डेफिनेटली यूनिक आर्टिकल बना के आपको देगा। और ये 100% यूनिक ये भी है, और मैंने आपको जो करके बताया, जिसको हिंदी में कन्वर्ट करके बताया, वो भी आपको 100% यूनिक आर्टिकल है। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि ये टूल बहुत ही बेहतरीन है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये टूल, और इस टूल का आप यूज़ करें, इस वेबसाइट का यूज़ करें। और आप इसकी बात करें तो ये वेबसाइट थोड़ी सी कॉस्टली है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ तरीके बहुत सारे हैं इस वेबसाइट को यूज़ करने के लिए, ठीक है। तो थोड़ा सा आप अपना थोड़ा सा स्मार्ट वर्क यूज़ करिए और इस वेबसाइट पे आइए और इस वेबसाइट का इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। क्योंकि प्राइसिंग पे आप जाएंगे तो प्राइसिंग यहाँ पे देख सकते हैं ये पैड है और बिल्कुल आपको फ्री में जो है कि 30 मिनट का देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो प्राइसिंग है ये अभी फ़िलहाल के लिए देखेंगे तो कितना 4 घंटे के लिए देख सकते हैं कितना चार्ज करता है, और सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है। लेकिन इंग्लिश कंटेंट के लिए सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। अगर आप एक इंग्लिश कंटेंट देते हैं तो आपके लिए बहुत बेहतरीन है। या फिर अगर हम बात करें तो हिंदी के लिए भी बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप पैड शायद ले लें तो हिंदी में बहुत अच्छा है। थोड़ी बहुत चेंजेस तो आपको ऑब्वियसली कहीं भी आप आर्टिकल लिखेंगे थोड़ा बहुत तो चेंजेस करना ही पड़ता है। आप चाहे जो कि स्पीक करके आर्टिकल लिखें, बोल के लिखें, या फिर चाहे जैसे लिखें, थोड़ा बहुत चेंजेस आपको करना ही पड़ता है। सो I hope जो कि ट्यूटोरियल आपको पसंद आएगी। ये वीडियोस कैसी लगी आप जो कमेंट करिए, और अगर आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आई तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, बात करेंगे और भी नए टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.